Guys, welcome back to our new video. तो आज का ये वीडियो बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है और आप लोगों के लिए हेल्पफुल होने वाला है, क्योंकि आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को Thumbnail tutorial देने वाला हूँ एक ऐसे बंदे के ऊपर जिनका थंबनेल बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव होता है, जो कि आप लोगों ने थंबनेल और टाइटल पे देख ही लिया होगा जो मैं किसकी बात कर रहा हूँ। तो आज के इस वीडियो में हम लोग जानेंगे जो कि Mahesh Naik जैसा थंबनेल आप लोग कैसे अपने मोबाइल से बना सकते हैं। सब चीज़ मैं आप लोग को प्रोवाइड कराऊंगा एक एक PNG, तो प्लीज़ वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। लेकिन आगे बढ़ने से पहले एक छोटा सा रिक्वेस्ट है यार कि जल्दी से हमारे 500 सब्सक्राइबर करवा दीजिए, बस 9 सब्सक्राइबर्स बाकी है, तो जल्दी जल्दी जाके आप लोग सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं।
तो यहाँ पर हम लोग अपने मोबाइल स्क्रीन पर आ चुके हैं और मैंने यहाँ पे Pixellab application open करके रखा हुआ है। तो मैं ये सब काम Pixellab application में करने जा रहा हूँ। आप चाहे तो किसी दूसरे एप्लीकेशन में भी कर सकते हैं अगर आप लोग को उस ऐप का नॉलेज है तो, लेकिन मैं Pixellab में आप लोग को सिखाने वाला हूँ। तो इसमें सबसे पहले आप लोग को जो PNGs की ज़रूरत पड़ेंगी इस थंबनेल में, या फिर जो भी फॉन्ट्स की ज़रूरत पड़ेंगी, वो सब मैं आप लोग को लास्ट में प्रोवाइड कर दूँगा, जो बता दूँगा जो आप लोग को कैसे डाउनलोड करना है। तो सबसे पहले आप लोग वीडियो देख लीजिए। तो यहाँ पर सबसे पहले आप लोगों को कुछ इस टाइप का इंटरफेस मिलता है। तो सबसे पहले आप लोग को यहाँ नीचे में जाना है, इस वाले ऑप्शन पे मैं यहाँ पे मार्क लगा के आप लोग को दिखा दे रहा हूँ। यहाँ पे इस वाले ऑप्शन पे जाना है। इस वाले ऑप्शन पे जाने के बाद यहाँ से आप लोग को इमेज साइज पे क्लिक करना है। तो चलिए हम लोग इमेज साइज पे क्लिक करके कस्टम पे आप लोग को क्लिक करना है। कस्टम पे क्लिक करने के बाद यूट्यूब चैनल बैनर पे क्लिक करना है, ताकि आप लोग का जो थंबनेल का क्वालिटी है वो और अच्छा है। उसके बाद यहाँ से ओके कर देंगे। ओके कर देने के बाद ये आप लोगों को कुछ इस टाइप से आएगा। न्यू टेक्स्ट अगर रहने देंगे तो रहने दीजिए, नहीं तो आप लोग इस वाले ऑप्शन पे डिलीट कर सकते हैं इसको सिलेक्ट करने के बाद। हम लोग को इसका कलर चेंज करना है। तो यहाँ पे सिंपली आप लोग को नॉर्मल कलर का भी ऑप्शन मिल जाता है। कलर पे जाएंगे। कलर पे जाने के बाद यहाँ पे ग्रेडियंट कलर आप लोग लेंगे। ग्रेडियंट कलर लेने के बाद आप लोग को यहाँ से कोई भी एक ग्रेडियंट कलर ले लेना है, आप अपने मन हिसाब से ले सकते हैं। तो मैं चलिए ये वाला ग्रेडियंट कलर जैसे ले लेता हूँ। तो ये वाला ग्रेडियंट कलर ले लेने के बाद आप लोग यहाँ से डन कर देंगे। और आप लोग कलर में जाने के बाद ग्रेडियंट कलर आप लोग खुद से यहाँ से बना भी सकते हैं। अगर ये चीज़ आप लोग को नहीं पता तो Sachin tech thumbnail पे मैंने बहुत सारा वीडियो बनाया है, वो जाके आप लोग देख सकते हैं, आप लोग को प्लेलिस्ट मिल जाएगा। तो यहाँ से डन करने के बाद ये हम लोग का आ गया बैकग्राउंड। अब हम लोग को लेना है PNGs, जो आप लोग को मैं बताऊँगा जो आप लोग कैसे डाउनलोड करेंगे। तो आप लोग को सिंपली इस वाले ऑप्शन पर जाना है। मैं यहाँ पर आप लोग को मार्क करके दिखा दे रहा हूँ। इस वाले ऑप्शन पे जाना है। तो इस वाले ऑप्शन पे चलिए मैं चला जाता हूँ। इस वाले ऑप्शन पे जाने के बाद यहाँ पे इंपोर्ट का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करके वो सारी इमेजेस आप लोग को ले लेना है। तो यहाँ पे मैंने वो सारी इमेजेस मैंने ले ली हैं जिसकी मेरे को ज़रूरत पड़ेंगी इस थंबनेल बनाने में। तो यहाँ पे दो इमेजेस मैंने ले लिया है। अब ये दोनों इमेजेस को आप लोग को यहाँ पे कुछ इस टाइप से सेट करना है, अपने थंबनेल के हिसाब से आप लोग वैसे सेट कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने महेश भाई का ही लिया है PNG, ताकि मैं आप लोग को अच्छे से समझा सकूँ। तो यहाँ पे जैसे मैं महेश भाई का यहाँ पे लगा देता हूँ PNG, और यहाँ से जो ये क्लाउड है या स्मोक बोलिए, इसको मैं थोड़ा सा ऐसे रोटेट करके अपने हिसाब से इस टाइप से सेट कर दूंगा। और इसको मैं यहाँ से टू बैक कर दूंगा, जिससे ये मेरा फ़ोटो है जो ऊपर आ जाएगा और ये मेरा पीछे चले जाएगा। उसके बाद मैं इसको यहाँ पे लेयर वाले ऑप्शन पे जाके यहाँ से मैं लॉक कर दूंगा। तो लेयर वाला ऑप्शन आप लोगों को यहाँ पे ऊपर में दिख जाएगा। मैं यहाँ से मार्क करके दिखा दे रहा हूँ जो कहाँ पर है लेयर का ऑप्शन। तो ये रहा लेयर का ऑप्शन आपका। तो चलिए हम अब आगे का काम कर लेते हैं। तो अब यहाँ पे जो ये क्लाउड है इसको आप लोग यहाँ से लेयर वाले ऑप्शन पे जाके डुप्लीकेट करके यानी कि कॉपी करके यहाँ पे आप लोग और ज़्यादा यहाँ पे लगा सकते हैं, जैसे कि मैं यहाँ पे लगा देता हूँ थोड़ा सा नीचे साइड में, और इसको मैं टू बैक कर देता हूँ। और इसमें आप लोग और कुछ कर सकते हैं, जैसे कि आप इसका ओपेसिटी कम ज़्यादा कर सकते हैं कुछ इस टाइप से। तो इस टाइप से आप लोग अपने थंबनेल के हिसाब से ये क्लाउड या स्मोक बोलिए ये आप लोग लगा सकते हैं। और लास्ट तक बने रहिए ताकि मैं आप लोग को अच्छे से समझा सकूँ जो आप लोग PNGs कैसे डाउनलोड कर सकते हैं, फ़ॉन्ट कैसे डाउनलोड कर सकते हैं। तो प्लीज़ वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, और अभी तक आप लोगों ने वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दीजिएगा, और चैनल पर नया तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो वापस से हम लोग इस वाले ऑप्शन पे ही यहाँ पे आप लोग को सेव, उसके बाद आप लोग को शेप पे जाना है। शेप पे जाने के बाद यहाँ से आप लोग को यहाँ इसका जो शेप है वो चेंज करना है। तो ये स्क्वायर है तो इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ से हम लोग सर्कल कर लेंगे। उसके बाद आप लोग को नीचे जाना है, यहाँ पे आप लोग को कलर का ऑप्शन मिलेगा। तो यहाँ पे नीचे में ग्रेडियंट का एक ऑप्शन मिलता है, इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद आप लोग को ये प्लस वाला आइकन पे क्लिक करना है। उसके बाद आप लोग को ये वाला ऑप्शन यहाँ से चूज़ करना है, जो मैं आप लोग को मार्क करके दिखा दे रहा हूँ। ये वाला जो ऑप्शन है ये आप लोग को चूज़ करना है। तो ये ऑप्शन चूज़ करने के बाद आप लोग का कुछ इस टाइप से स्क्रीन हो जाएगा। तो यहाँ पे जो ये फर्स्ट वाला है, ये फर्स्ट वाला है, इसको आप लोग को छेड़छाड़ नहीं करना है। सेकंड वाले पे जाना है और यहाँ कलर वाले ऑप्शन पे आप लोग को क्लिक करना है और इसको पूरा ट्रांसपेरेंट कर देना है। यहाँ से ट्रांसपेरेंट कर देने के बाद ये कुछ इस टाइप से हो जाएगा। इस टाइप से हो जाने के बाद यहाँ से हम लोग ओके कर देंगे। ओके कर देने के बाद ये अभी देख सकते हैं ये साइड साइड में सर्कल बन रहा है। तो यहाँ से हम लोग फिर से प्लस वाला आइकन पर जाएंगे और इसको पूरा ऐसे छोटा कर देंगे जिससे वो सर्कल थोड़ा कम हो जाए, और यहाँ से ओके कर देंगे और इसको कुछ इस टाइप से हम लोग बड़ा कर लेंगे। बड़ा करने के बाद इसको हम लोग ऐसे जाएंगे और इनके पीछे करके टू बैक कर देंगे। तो कुछ इस टाइप से ये देखने को लगेगा। तो ये आप अपने हिसाब से छोटा बड़ा और इसका कलर भी आप लोग चेंज कर सकते हो। तो मैं इसको थोड़ा सा हल्का सा छोटा कर देता हूँ, तो ये कुछ इस टाइप से देखने को लगेगा। तो यहाँ से फिर से मैं लेयर वाले ऑप्शन पे जाऊँगा और इसको भी मैं लॉक कर दूंगा ताकि ये हिले ना और कुछ गड़बड़ ना हो। आप लोग को फिर से शेप पे जाना है और इस बार स्क्वायर ही रहने देना है। उसके बाद आप लोग को यहाँ पे नीचे जाना है और ग्रेडियंट कलर में जाना है और यहाँ से आप लोग को कुछ इस टाइप का कलर ले लेना है जिस टाइप का मैं ले रहा हूँ। तो इस कलर को बनाने के लिए आप लोग को प्लस वाला आइकन पर क्लिक करना है और एक साइड आप लोगों को कुछ इस टाइप से रखना है। फर्स्ट वाला ऑप्शन ही यहाँ पर आप लोग को मिल जाता है, मैं मार्क करके दिखा दे रहा हूँ ये वाला ऑप्शन। इसको सिलेक्ट करने के बाद आप लोग को कुछ इस टाइप से रखना है। तो इस टाइप से रख लेने के बाद ये कुछ इस टाइप से बन जाएगा। और यहाँ से आप लोग को एक साइड देख सकते हैं मैंने पूरा स्काई ब्लू रखा है, जिस टाइप का आप इफेक्ट देना चाहते हैं। चलिए मैं यहाँ से पर्पल ले लेता हूँ, हल्का पिंक टाइप का, तो यहाँ से मैं ले लेता हूँ। तो मैंने कुछ इस टाइप का ले लिया और एक साइड देख सकते हैं मेरा पूरा ट्रांसपेरेंट है। तो ये ट्रांसपेरेंट को आप लोग को रहने देना है। उसके बाद यहाँ से ओके करेंगे। ओके कर देने के बाद यहाँ से डन करेंगे। अब इसको कुछ इस टाइप से मैं रोटेट करूँगा और इसको मैं पूरा फुल स्क्रीन पर कर दूँगा कुछ इस टाइप से। और ये मैं पूरा फुल स्क्रीन पर करने के बाद इसको मैं थोड़ा सा टू बैक कर दूंगा। ये कुछ इस टाइप से देखने को लगेगा। अब आप लोग इसको नीचे में रखना चाहते हैं तो कुछ नीचे में कुछ इस टाइप से रख दीजिए, तो ये कुछ इस टाइप से बन जाएगा। तो इस टाइप से आप लोग बना सकते हैं। तो उसके बाद आप लोग इसका ओपेसिटी अगर कम करेंगे, मैं यहाँ पे थोड़ा सा ओपेसिटी इसका कम करके दिखा देता हूँ, तो ये कुछ इस टाइप से देखने को लगेगा। तो उसके बाद आप लोग को सिंपली क्या करना है, यहाँ पे अपना टेक्स्ट लिखना है लेफ्ट साइड में जो जगह है। तो यहाँ पे आप लोग को टेक्स्ट पे जाना है। टेक्स्ट पे जाने के बाद ये न्यू टेक्स्ट आप लोग को मिल जाएगा प्लस वाले आइकन पे क्लिक करने के बाद। उसके बाद न्यू टेक्स्ट पे आप लोग को डबल टैप करके जो लिखना है वो लिख लीजिए। तो यहाँ पे मैं एग्जांपल के लिए कुछ भी लिख लेता हूँ। तो यहाँ पे जैसे मैंने यहाँ पे कुछ भी लिख लिया है, यहाँ पे कुछ भी लिख लेने के बाद उसके बाद आप लोग को यहाँ पे जाना है।
AB font पे। AB font पे जाने के बाद माई फॉन्ट पे जाना है। माई फॉन्ट पे यहाँ पे आप लोग के फॉन्ट्स अगर हैं तो बहुत अच्छी बात है, नहीं तो आप लोग ऐड कर लीजिएगा। इस फॉन्ट का नाम है पॉपिंस एक्स्ट्रा बोल्ड, तो इसमें से आप लोग कोई भी यूज़ कर सकते हैं। पॉपिंस के ये सारे फॉन्ट हैं, तो ज़्यादातर ये यूज़ करते हैं महेश भाई ये वाला फॉन्ट पॉपिंस का, जो कि मैंने उनके थंबनेल में देखा है और आप लोग भी देखते होंगे। तो ये वाला फ़ॉन्ट आप लोग यूज़ कर सकते हैं। बाकी आप लोग टेक्स्ट को जिस टाइप से इफेक्ट देना चाहते हैं उस टाइप से दे सकते हैं। बाकी तो आप बात कर लेते हैं फाइनली आप लोग PNGs कैसे डाउनलोड करेंगे और ये फ़ॉन्ट कैसे डाउनलोड करेंगे। तो दोनों के वीडियोज़ के लिंक आप लोग को नीचे मिल जाएंगे, जो आप लोग कैसे डाउनलोड कर सकते हैं। तो आप लोग वो वीडियो देख लीजिएगा। तो अगर अभी भी आप लोग को कोई प्रॉब्लम है थंबनेल बनाने के लिए तो प्लीज़ कमेंट कर दीजिएगा, मैं आप लोग को नेक्स्ट वीडियो में बता दूंगा या कमेंट करके बता दूंगा, नहीं तो इंस्टाग्राम पर आप DM करके पूछ सकते हैं। तो वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, आज के लिए बस इतना ही। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।